Hey guys this is Karishma Chauhan and welcome back to my channel. सर्दियों का मौसम है, बाज़ार में इतने फ्रेश फ्रेश आंवला आ रहे हैं इतने सस्ते प्राइस में, तो क्यों ना हमें इस आंवला का जो है फ़ायदा उठाया जाए, क्योंकि सर्दी के मौसम में ही बहुत फ्रेश आंवला आता है। तो यहाँ पे मैंने ये Amla जेल जैम बनाएंगे हम, जो कि आप बहुत लंबे टाइम तक कांच के कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, जो कि बहुत हेल्दी होता है और बच्चे आराम से खा लेते हैं आंवला को। इस तरह से अगर आप जैम बनाएंगे तो। तो सबसे पहले ना आंवला को धोकर पोंछ लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बर्तन में ना पानी गर्म किया और उसके अंदर हमारे जितने भी आंवला हैं सारे के सारे आंवला को हमें इतनी देर तक उबाल लेना है। ऑलमोस्ट मैंने यहाँ पे तेरह से चौदह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर उबाला था और हमारे आंवला हाथ से ऐसे दबाने पर उखल जाने चाहिए, इनकी कलियाँ अलग हो जानी चाहिए, इतना हमें यहाँ पे आंवला को सॉफ्ट कर लेना है। उसके बाद ना ये जो एक्स्ट्रा आंवला का पानी है इसका यूज़ आप बाल धोने के लिए कर सकते हैं, ये हेल्दी होता है बालों के लिए। तो अब ना हमें यहाँ पे आंवला को हल्का सा ठंडा होने दिया है, एक्स्ट्रा पानी भी रिमूव कर लिया है। तो अब ना आंवला की हाथ की मदद से कलियाँ खिला लेनी है। जिस तरह से मैं यहाँ पे कर रही हूँ बस उसी तरह से आपको करना है। ये प्रोसेस में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन ये प्रोसेस करने के बाद जो आप आंवला का जैम खाएंगे उसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आपको। तो उन सबसे पहले ना आंवला को जो है जितने भी आंवला की कलियां हैं उनको हमें यहाँ पे मिक्सी के जार में डाल लेना है और अच्छे से ना इन इनका ना एकदम फाइन सा पेस्ट बना लेना है। इतना फाइन पेस्ट बनाना है मतलब एकदम जिसमें कम से कम हो सके ना गुठलियाँ रही, उतना आपको यहाँ पे इसका फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। तो मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे के सारे आंवला का पेस्ट बना लिया है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि थोड़े लंबे टाइम तक आप जब चलाएंगे तो आपकी जो यहाँ पे है ये गुठलियाँ कम से कम बनेंगी। तो यहाँ पे ये जो पेस्ट है वो मैं यहाँ पे कढ़ाई पे डाल दे रही हूँ और कढ़ाई पे डालने के बाद ना जितना हमने आंवला लिया था उसी क्वांटिटी में, सेम क्वांटिटी में हमें यहाँ पे शुगर ऐड करनी है। तो मैंने यहाँ पे जिस बर्तन में आंवला लिए थे उसी के अनुसार मैंने यहाँ पे चीनी ऐड करी है। इसी से आपका जो आंवला का जैम है वो एकदम परफेक्ट खाने लायक बनेगा। तो आंवला ना हल्का सा खट्टा होता है और उसमें मतलब खा सीधा बच्चे खा नहीं सकते, बड़े भी नहीं खा सकते। तो इस तरह से जब आप जैम बना के खाएंगे तो आप आराम से आंवला का जैम खा लेंगे, ब्रेड पे लगा के, रोटी पे लगा के। और मैं तो मेरी आदत तो ये है कि मैं बिना ब्रेड बिना रोटी सीधे चम्मच से उठाकर भी ऐसे जैम खा लेती हूँ, क्योंकि इतना अच्छा लगता है मेरे को पर्सनली जैम बहुत पसंद है। तो ना चीनी डालने के बाद ना गैस का फ्लेम रखना है मीडियम, और मीडियम फ्लेम पर ना हमें इसे रेगुलर चलाते रहना है। तो आप जब इसे रेगुलर चलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम रखते हुए, आपको छोड़ना नहीं है। जब आप छोड़ दोगे तो इसका ना नीचे चिपकने का जो डर रहता है। और एक बात और ध्यान रखनी है आपको कि ये जो भी प्रोसेस करना आपको लो की कढ़ाई में नहीं करना। अगर आपने ये सब सारा प्रोसेस लो की कढ़ाई में कर लिया तो आंवला ना रिएक्ट करता है लोहे से, तो उससे ना हमारा जो ये जो जैम है वो काले कलर का हो जाएगा और खाने लायक बिल्कुल नहीं रहेगा। तो अपना जैसे जैसे इसको चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे हमारे ये जो जैम है वो हल्का सा कलर चेंज करता रहेगा और साथ ही साथ ना ये हल्का सा गाढ़ा भी होना शुरू हो जाएगा। तो आप खुद ना जैसे जैसे मैं चला रही हूँ वैसे वैसे आप आपको फ़र्क दिख रहा होगा।
तो बस अब मैं यहाँ पे इसको और चलाऊँगी, क्योंकि ना इसको ऑलमोस्ट हमें यहाँ पे पंद्रह से अठारह मिनट या फिर ऑलमोस्ट बीस मिनट के करीब मीडियम फ्लेम पर चलाना है, जिससे ना एकदम गाढ़ा सा हो जाएगा और एकदम ना, एकदम लास्ट में ना आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाएगा और एकदम ऐसे अब ये तैयार हुआ या नहीं, इसको चेक करने का एक बहुत बेहतरीन तरीका है। जब आपको उठा के ऐसे गिराओगे तो एकदम थक्के के रूप में गिरेगा, मतलब अलग-अलग पार्ट्स में ड्रॉप ड्रॉप करके नहीं गिरेगा, एक साथ में सारा का सारा जैम नीचे गिरेगा। बस हमारा यहाँ पे जैम बनकर तैयार है। तो अभी भी गैस तो ऑन ही है, जहाँ पे इलायची का पाउडर डाला है मैंने। डालने के बाद ना यहाँ पे ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस सेकंड के लिए मैं इसे और चलाऊंगी, जिससे इलायची का पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाएगा और जैम का टेस्ट भी बढ़ जाएगा। अब मैंने कर दिया गैस ऑफ और हमारा यहाँ पे जैम बनकर तैयार है। तो देखा आपने बाज़ार जैसा जैम कम पैसों में कितनी मतलब अमेजिंग तरीके से हमने यहाँ पे बना लिया। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। And thanks for watching the video.